तो आज इलेक्शन कमीशन ने चुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया है और बिहार में कुल मिलाकर सात चरणों में वोट डाले जाएँगे और चुनावी नतीजों की बात करें तो वो है चार जून को और सबसे आखिरी चरण जो होगा वो एक जून को होगा और उन्नीस अप्रैल से पहला चरण स्टार्ट हो रहा है। और हम अगर बात करें देश भर में तो तीन राज्य ऐसे हैं जहाँ पर सात चरणों में जो चुनाव है वो ऑर्गेनाइज कराए जा रहे हैं, बिहार, उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल। इन तीन स्टेट्स में सात चरणों में चुनाव है। वहीं महाराष्ट्र में पाँच चरण में जो चुनाव होगा वो महाराष्ट्र में पाँच चरण में होगा, जम्मू कश्मीर में पाँच चरणों में चुनाव होने हैं। और अगर आप सिवान ज़िले के हैं तो सिवान ज़िले में 25 तारीख को 25 तारीख को सिवान, महाराजगंज, गोपालगंज और जो चंपारण, पश्चिमी चंपारण है, पूर्वी चंपारण है, इन जगहों पर जो है छठे चरण में चुनाव डाला जाएगा, यानी कि 25 मई को। और वहीं छपरा ज़िले की बात की जाए तो छपरा में जो चुनाव है वो होगा पाँचवें चरण में छपरा ज़िले में चुनाव होगा और आखिरी चरण में जो बक्सर और जो आरा का जो क्षेत्र है उधर साइड वो चुनाव होगा। तो यह है आज की सबसे बड़ी अपडेट। तो डेट सेव कर लीजिए 25 से मई अगर आप सिवान ज़िले के हैं और जो देश का जो सबसे बड़ा पर्व है, जो लोकसभा चुनाव है, उसकी डेट आप अब से मात्र एक महीने और कुछ दिन के बाद जो ये महा कवरेज है, जो देश का सबसे बड़ा पर्व है, वो स्टार्ट होने वाला है। Thank you for watching and please.